एलो विर्वन कैसे हैं आप लोग वलकम को टार्गेट विशन जो भी स्टुडेंट जेडिमेंस कॉलेज के हैं वो उन सब के लिए है तो यहां पे देखिए जो पार्ट टू और पार्ट थ्री जो एड़बिशन हो रहा है आप लोग वो सारे स्टूडेंट को प्रॉबलम आ है कि माक्षिट नंबर जो है वहां पर पूछा जा रहा है कि माक्षिट नंबर क्या है तो आप यहां पर ध्यान रखेगा माली जे आप पार्ट टू के लिए फॉर्म फिल अप कर रहे हैं ठीक है जो भी स्टूडेंट पार्ट टू के लिए फॉर्म फिल अप कर रही है तो उ वाला माकषिय्ट में यहां माकषिट नंबर होता है , तो आपको to Part 1 का भी original माकषिट मिला नहीं और जो na Internet वाला जो माकषिट होता है उस पर नंबर नहीं लिखरात है तो वहां पे आप माकषिट नंबर के जगह पे 000 करके ड़ दीजगा अ कि part 3 तो पाड टू के पाड पार आप मांग रहा है तो वहां पर भी आपको पाड टू का तो उरिजिनल माक्षिट मैं भी मिला नहीं है तो पाड टू जो पाड थ्री का फॉर्म fill up कर रहें, वहाँ पर mark sheet number के जगा भी 00 करके डाल दी जगा, ठीक है, ये college admission लेता है, तो mainly आपका registration number सही होना चाहिए, और roll number सही होना चाहिए, name सही होना चाहिए, roll number सही होना चाहिए, name सही होना चाहिए, तो ये सब ध्यान रखे, दूसरी बात, payment के साथ problem आ रहा है, तो payment में आप complete कीजिएगा, तो दो option आता है, एक आता है save anywhere, और एक आता है go back, ठीक है, आप ध्यान रखेगा जो payment कर रहा होंगे, तो आपको क्या करना है, save anywhere पर click करना है, ठीक है, go back पर click करिएगा, तो payment फस जाएगा, save anywhere पर कीजिएगा, तो save anywhere में क्या होता है, कि आपके file में, phone प कभी भी नहीं फस जाएगा, लेकिन ये करिएगा go back, तो आपको लगया है कि अरे payment फस गया है, इसको go back पर click करते हैं, तो वहाँ पर नहीं होगा, जैसी save anywhere पर click करीगा, आपको slip download हो जाएगा, तो ये कुछ important बाते थी, अब ध्यान से ये चीज़ सुनिए, आप लोग की ज वीडियो से help मिला या नहीं, तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजेगा अपने अपने ग्रूप में, चाहिए आप जो भी department की हैं, और इस चैनल पर exam से पहले important question exam में कैसे top करना है, ये बहुत कुछ, तो 700 प्लस वीडियो बना चुके हैं, और हम खुद भी जेडियो में जरूर दिखाईगा, thank you